Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो, मैं आशा करती हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हाजिर हो चुके होंगे इस प्यारे से सेशन में, इस प्यारी से वीडियो में, जहां मैं आज आप सभी के लिए लेकर आई हूं। हमने जो हमारे class 10th का एक बड़ा प्यारा सा चैप्टर स्टार्ट किया है जिसका नाम है electricity, यानी कि हिंदी में जिसे हम विद्युत कहते हैं। इसके दो इंपॉर्टेंट सेक्शन होते हैं, एक होता है विद्युत विभव और एक होता है विभवांतर। दोनों में क्या डिफरेंस होता है, दोनों में क्या अंतर होता है, क्या दोनों ही सेम चीज़ है, एक ही चीज़ है? तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ, नहीं, दोनों ही कैसी होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग चीज़ें हैं। तो उस पर आज हम चर्चा करेंगे। और एक और चीज़ के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि विद्युत परिपथ आरेख क्या होता है। इन सभी चीज़ों को हम देखने वाले हैं। सो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग आज का सेशन होगा। तो पहले ही वीडियो को लाइक कर देंगे, पहले ही वीडियो को शेयर कर देंगे। बाकी आज के इस प्यारी सी क्लास को स्टार्ट करने के पहले मैं थोड़ी सी इंफॉर्मेशन, थोड़ी सी जानकारी आप सभी को देना चाहती हूँ हमारे इस प्यारे से चैनल के बारे में। सो बहुत ध्यान से सुनिएगा बेटा। यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में हैं, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए कोई भी कोर्स परचेस नहीं करना है और बेटा किसी भी तरह की कोई पेमेंट भी नहीं करना है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आप सभी को क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ हम पांच स्टेट बोर्ड कवर करते हैं, जैसे UP board, bihar board, MP board, rajasthan board, delhi board. और जितनी भी चीज़ें हम कवर करते हैं वो सब होती है अरेंज्ड फॉर्मेट में, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम लेकर चलते हैं और आप सभी के डाउट्स करते हैं सॉल्व। ओके, तो चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं और आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। बट इसे शुरू करने के पहले बच्चों के बड़े कमेंट्स आते हैं कि मैम नोट्स कहाँ से मिलेंगे। तो बेटा नोट्स की जो लिंक है वो नीचे मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप ई नोट्स और ई बुक दोनों ही चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस अपनी कहानी की, ठीक है। वह क्या है जो विद्युत आवेश को प्रवाहित करता है, और आइए जल के प्रवाह से सदृश के आधार पर इस पर हम विचार करते हैं। मुझे एक बात बताओ, ऐसी कौन सी चीज़ है जो विद्युत आवेश की अगर हम बात करें वो उसको प्रवाहित करती है? अब आप सोचेंगे कि मैम विद्युत आवेश भी प्रवाह होता है क्या? बेटा विद्युत आवेश को हम इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज। और ऑब्वियसली किसी भी मेटल के वायर में अगर हम करंट को फ्लो कराने की बात करते हैं, सो करंट फ्लो कराने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसमें चार्जेस का फ्लो होना। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक मेटल का वायर जो होता है उसकी स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है बेटा? सो वो होती है एक एटम। और ये जो एटम होता है ये किन चीज़ों से मिलकर बना होता है? तो इसमें होता है सेंटर में एक न्यूक्लियस यानी कि नाभिक, और बाहर इसके क्या पाए जाते हैं? ऑर्बिट्स पाए जाते हैं। बाहर इसके क्या पाए जाते हैं? ऑर्बिट्स पाए जाते हैं।
तो मैंने आपको क्या बताया कि ये क्या है, एटम है ना, मतलब कोई भी मेटल का जो वायर है उसके जो स्मॉलेस्ट यूनिट होती है वो ऑब्वियसली उसका एटम होता है, और एटम जो है उसके सबसे सेंटर में न्यूक्लियस नाभिक होता है और बाहर उसके ऑर्बिट्स होते हैं। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ बेटा कि नाभिक में ही क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वह अपनी बाह्य कक्षा में क्या लगा रहे होते हैं, सो वह अपनी बाह्य कक्षा में लगा रहे होते हैं चक्कर। और जो आवेश का प्रवाह होता है, आवेश बोले तो जैसे प्रोटॉन है इस पर जो आवेश होता है वो धनावेश होता है, जो इलेक्ट्रॉन है इस पर जो आवेश होता है वो ऋणावेश होता है, और जो न्यूट्रॉन है इस पर जो आवेश होता है कुछ नहीं होता, ये होता है न्यूट्रल यानी कि उदासीन, है ना। ये कैसा होता है, सो भाई ये होता है न्यूट्रल यानी कि उदासीन। तो हमने जाना प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बारे में, क्यों? क्योंकि मुझे आपको बताना था चार्जेस फ्लो होते हैं, यानी कि आवेश, आवेश का क्या होता है, प्रवाह, लेकिन किस आवेश का होता है, इलेक्ट्रॉन का होता है। अगर हम बोलेंगे आवेश का प्रवाह हो रहा है, इसका मतलब करंट का जो है वो फ्लो हो रहा है, ठीक है। लेकिन अब एक क्वेश्चन उठता है, ये चीज तो हमने जान ली, हमें समझ में भी आ गया, लेकिन मैम ये क्वेश्चन क्या है कि विद्युत आवेश को प्रवाहित कराता कौन है? हम्म, आइए जल के प्रवाह के सदृश इसके आधार पर ही हम क्या करते हैं, इसका विचार करते हैं। किसी कॉपर के तार से आवेश स्वयं प्रवाहित तो नहीं होता, ठीक वैसे ही जैसे किसी आदर्श क्षैतिज नली से जल प्रवाहित नहीं होता। मुझे एक बात बताओ कि अगर मैं आपसे बोलूं कि ऑटोमेटिकली मेरे पास एक मेटल का वायर है और वो एक सर्किट से कनेक्टेड नहीं है, ना वो एक बल्ब से कनेक्ट है, ना वो स्विच से कनेक्ट है, ना वो बैटरी से, किसी भी चीज़ से कनेक्टेड नहीं है, और मैंने सिंपली अपने हाथ में एक मेटल का वायर रखा है, है ना, मैंने सिंपली अपने हाथ में क्या रखा है बेटा, एक मेटल का वायर रखा है। तो क्या ये मेटल का वायर जो है, है ना, यहाँ पर बिना किसी चीज से कनेक्ट होकर इसमें करंट फ्लो हो सकता है क्या? ये किसी भी चीज से कनेक्टेड नहीं है। हमने पता, हमने पढ़ा था ना, एक करंट को फ्लो कराने के लिए जो परिपथ यानी सर्किट है वो कैसा होता है, बंद होता है, खुला नहीं होता बल्कि बंद होता है। तो यहाँ पर तो ये किसी भी चीज से कनेक्ट नहीं है, तो भाई करंट फ्लो नहीं हो सकता है। तो किसी कॉपर के तार से आवेश खुद से प्रवाहित नहीं होता कि एक मेटल का वायर है ऑटोमेटिकली उसमें चार्जेस जो है फ्री, फ्री फ्लो हो रहे हैं। ठीक वैसे ही जैसे किसी आदर्श क्षैतिज नली से जल प्रवाहित नहीं होता। यदि नली के एक सिरे को किसी उच्च तल पर रखा जा, रखें रखे जल टैंक से जोड़ दें, जिससे नली के दोनों सिरों के बीच कोई दाबांतर बन जाए तो नली के मुक्त सिरे से जल जो है वो बाहर की ओर प्रवाहित होने लगता है। बिल्कुल सही कहा है। आप एक नल का ही एग्जाम्पल ले सकते हो। आपको पता है कि नल को हमें खोलना और बंद करना पड़ता है, तभी जो है हमें उससे पानी मिल जाता है, है ना। और वो नल भी किससे कनेक्ट होता है, प्रॉपर किसी ना किसी चीज़ से, टंकी से कनेक्ट होता है, और वो भी पानी से पूरी तरह से क्या होती है, भरी होती है। एक प्रेशर जो है उसकी तरफ लगता है जैसे ही हम नल को खोलते हैं और पानी हमें मिल जाता है। लेकिन क्या पॉसिबल है डायरेक्टली पूरे टाइम पानी मिलते रहे? नहीं। क्यों? क्योंकि वो भी कई सारी चीज़ों से कनेक्टेड है। तो यदि नली के एक सिरे को किसी उच्च तल पर, किसी उच्च तल पर रखे जल टैंक से जोड़ दिया जाता है, जिससे नली के दोनों सिरों के बीच कोई दाबांतर बन जाए। ऑब्वियसली नली का जो एक सिरा है उसे एक टैंक से जोड़ दिया जाएगा तो उनके बीच में एक दाबांतर बन जाएगा। तो नली के मुक्त सिरे से, यानी उसका जो ओपन वाला पॉइंट था ना, वहां से क्या होगा, पानी जो है वो प्रवाहित होना स्टार्ट हो जाएगा। किसी चालक तार में आवेशों के प्रवाह के लिए वास्तव में गुरुत्व बल की कोई भूमिका नहीं होती है। इलेक्ट्रॉन केवल तभी गति करते हैं जब चालक के अनुदिश वैद्युत दाब में कोई अंतर होता है, और उसी को ही हम क्या बोलते हैं, विभवांतर बोलते हैं। सो सिंपल सी बात है, हमने एक नल का एग्जाम्पल लिया। हमने पहले तो ये जाना कि एक करंट का फ्लो होना, मेटल का एक वायर है और अगर वो किसी भी चीज़ से कनेक्ट नहीं है, उसको केवल हाथ में रखने से या वो केवल एक प्लेस पर है तो उसमें करंट फ्लो नहीं हो सकता है, है ना। उसके लिए एक बंद सर्किट की क्या होती है, आवश्यकता होती है बेटा। हमने इसी के साथ जाना कि किसी चालक तार में, एक ऐसे तार में जिसमें आवेशों का प्रवाह होगा या फिर करंट जो है वो फ्लो होगा, सो किसी चालक तार में आवेशों के प्रवाह के लिए वास्तव में गुरुत्व बल की कोई भूमिका नहीं है। ऑब्वियसली यहाँ पर गुरुत्व बल क्या काम करेगा, हाँ यहाँ पर ये जो गुरुत्व बल है उसका कोई रोल ही नहीं है। हमने पढ़ा था ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, होता है कि नहीं। ग्रेविटेशनल फोर्स की अगर मैं बात करूं तो ये बेसिकली जो होता है एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट, यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट ही दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ आकर्षित करता है, लेकिन उसकी यहाँ पर आवश्यकता ही नहीं है, है ना, क्योंकि करंट के फ्लो कराने में इसका कोई भूमिका ही नहीं है इस प्रकार से, है ना। इसीलिए केवल इलेक्ट्रॉन तभी गति करता है जब चालक के अनुदिश। अब भाई जब एक जो इलेक्ट्रॉन की गति हो रही है, जो इलेक्ट्रॉन गति ही कर रहा है, तो उसके गति करने में गुरुत्व का तो कोई रोल नहीं है, गुरुत्व बल का रोल नहीं है, है ना। क्योंकि इलेक्ट्रॉन तभी गति करते हैं जब चालक के अनुदिश उनमें वैद्युत दाब में कोई अंतर होता है, और उसी अंतर को हम विभवांतर कहते हैं। क्या बोलते हैं? वैद्युत दाब में जब कोई अंतर होता है तो वही अंतर क्या कहलाता है, बेटा उसी को ही हम विभवांतर कहते हैं। सो विभव में यह है अंतर, एक या एक से अधिक विद्युत सेलों से बनी बैटरी, है ना। क्या कहा मैंने आप सभी से कि भैया ये क्या बोला जा रहा है कि विभव में ये जो अंतर आ रहा है वो एक विद्युत सेल से बनी है ना, एक या एक से अधिक विद्युत सेल से बनी बैटरी के द्वारा क्या किया जाता है, उत्पन्न किया जा सकता है। अब मैम ये जो डिफरेंस है विद्युत दाब में जो अंतर आ रहा है, विद्युत दाब में जो अंतर आ रहा है वो कैसे आ रहा है, तो ये अंतर क्यों आ रहा है? विभव में ये अंतर एक या एक से अधिक बनी हुई बैटरी, विद्युत सेलों से बनी बैटरी या फिर उसके द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है। किसी सेल के भीतर होने वाले रासायनिक अभिक्रिया सेल के टर्मिनलों के बीच विभवांतर उत्पन्न कर लेते हैं। अब पता है एक चीज और, इनके बीच में क्या होती है, केमिकल रिएक्शन होती है भाई, रासायनिक अभिक्रियाएं ही हो रही है कि मैम ये एक्चुअली में विभवांतर उत्पन्न ही क्यों हो रहा है। रीजन है इसके पीछ पीछे कि अगर हम दोनों ही पॉइंट की बात कर रहे हैं, दोनों ही पॉइंट की बात कर रहे हैं तो किसी सेल के भीतर होने वाले रासायनिक अभिक्रिया यानी केमिकल रिएक्शन सेल के टर्मिनलों के बीच, जो सेल है उसके जो टर्मिनल्स होते हैं उसके बीच में विभवांतर क्या कर लेते हैं, उत्पन्न। और ऐसा उस समय भी होता है जब सेल में कोई विद्युत धारा नहीं ली जाती है, ऐसा उस समय भी क्या है, पॉसिबल है, ठीक है। जब सेल को किसी चालक परिपथ अवयव से संयोजित करते हैं तो फिर विभवांतर उस चालक के आवेशों में गति ला देता है और यही कारण है कि धारा जो है वो प्रवाहित होने लगती है या धारा उत्पन्न होने लगती है। कौन सी धारा? जल धारा नहीं, फिर कौन सी धारा? वायु धारा? ना ना, विद्युत धारा उत्पन्न होने लगती है। तो हमें यहाँ पर भाई सारी चीजें साइड करो, एक चीज तो पता चल गई कि जो आवेश का प्रवाह होता है उसमें विभवांतर का भी क्या होता है, योगदान होता है। आपको क्या लग रहा था कि एक ही चीज जो है उसकी वजह से सब कुछ चल रहा है क्या? नहीं, ये फिजिक्स है बेटा, इसको जितना गहराई में जाकर पढ़ोगे उतनी चार नई चीजें आपको निकल निकलती हुई दिखाई देंगी या मिलेंगी आपको और चार चीजें। उसी आधार पर मैं आपको ये सब कुछ समझा रही हूँ। तो जब सेल को किसी चालक परिपथ अवयव से संयोजित करते हैं तो विभवांतर जो होता है उस चालक के आवेशों में गति ला देता है और विद्युत धारा जो है उत्पन्न हो जाती है। किसी विद्युत परिपथ में विद्युत धारा बनाए रखने के लिए सेल अपनी संचित रासायनिक ऊर्जा को क्या कर देता है, फिर खर्च कर देता है, क्योंकि सेल के पास क्या होती है, उसकी स्टोर उसकी रासायनिक ऊर्जा होती है, केमिकल एनर्जी होती है, फिर वो इस समय अपनी वो जो केमिकल एनर्जी थी उसको यूज कर लेगा, ठीक है। तो वापस से थोड़ा सा पीछे की तरफ आते हैं। मैं चाहती हूँ कि विभवांतर अब कभी आपके सामने आए तो आप उसे बहुत ही अच्छे से समझ सको, जान सको। तो ये वाले पॉइंट तो नहीं, मैं आती हूँ सीधे इस वाले पॉइंट की तरफ कि किसी चालक तार में, है ना, एक ऐसा तार जहां पर आवेशों का प्रवाह होगा या फिर इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होगा, है ना। तो किसी चालक तार में आवेशों के प्रवाह के लिए एक्चुअली में वास्तव में हमें गुरुत्व बल की जरूरत नहीं होती है, इलेक्ट्रॉन केवल तभी गति कर सकते हैं जब उनमें वैद्युत दाब में क्या हो, कोई अंतर होता है, और इसी अंतर को ही हम क्या बोलते हैं, विभवांतर। लेकिन मैम वैद्युत दाब में अंतर बोले तो, तो सुनो, विभव में ये अंतर जो होता है एक या एक से अधिक, एक या अधिक विद्युत सेलों से बनी जो बैटरीज होती हैं, एक या उससे अधिक विद्युत सेल से बनी इलेक्ट्रिक सेल्स जो होती हैं उनसे बनी जो बैटरीज है ना, वही अंतर को क्या करती हैं, उत्पन्न करने का काम करती हैं। किसी सेल के भीतर इनमें क्या होता है, केमिकल रिएक्शन होती है टर्मिनलों के बीच, और ऐसा उस समय होता है जब सेल में कोई विद्युत धारा नहीं ली जाती है। जब सेल को किसी चालक परिपथ अवयव से संयोजित करते हैं तो विभवांतर चालक के आवेशों में गति ला देता है और फिर इलेक्ट्रो electricity जो है या फिर इलेक्ट्रिक चार्ज जो है, विद्युत धारा जो है, इलेक्ट्रिक करंट जो है वो फ्लो होने लगता है। ठीक है, चलिए नाउ नेक्स्ट आते हैं अब हम आगे की तरफ। भाई इनके यूनिट्स और इनके डेफिनेशंस और फिर इन्हीं के साथ साथ इनके जो फॉर्मूलेज होते हैं, डेफिनेटली इनसे क्वेश्चंस आते हैं बेटा। पर पहले तो सारे बच्चे मुझे कमेंट करके बता दो कि ये जो दो स्लाइड तुम्हें अभी एक्सप्लेन की है वो तुम्हारे यहाँ पर छप गई, तुमको समझ में आ गई ना पक्का? चलो फिर नेक्स्ट आते हैं। किसी धारावाही विद्युत परिपथ के दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर को ही हम उसके कार्य द्वारा परिभाषित कर सकते हैं, है ना। अब हम क्या बोलेंगे, जो एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया जाता है, क्योंकि विभवांतर तो तभी उत्पन्न होता है, है ना। तो अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, पहली बात तो विभवांतर जो होता है इसे हम कैपिटल वी से क्या करते हैं बेटा, डिनोट करते हैं। विभवांतर को कैपिटल वी से क्या किया जाता है, डिनोट किया जाता है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो भाई दो बिंदुओं के बीच जो विभवांतर उत्पन्न होता है उसके लिए दो चीजें इंपॉर्टेंट होती है। एक तो कुछ ना कुछ कार्य किया गया होगा और उस पर कोई ना कोई आवेश यानी कि चार्ज होगा। तो हमने पहले भी पढ़कर रखा है कि जो आवेश होता है ना चंगू मंगू, यानी कि जो चार्ज होता है उसे हम कैपिटल क्यू से डिनोट करते हैं। और अभी हमने ये नहीं पढ़ा है Class 10th में तो नहीं, क्लास नाइन्थ में हमने पढ़ा था जो वर्क यानी कार्य होता है उसे हम कैपिटल डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं। तो दोनों चीजें क्लियर आई। क्या क्लियर हुई कि आवेश को हम कैपिटल क्यू से डिनोट करते हैं और किया गया जो कार्य होता है उसे हम कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। सो, दो बिंदुओं के बीच जो विभवांतर होता है वो क्या होता है, तो इसे किया गया कार्य को भाग देना होता है किससे, आवेश से यानी कि क्यू से। तो अब आपको ये पूरा लिखने की आवश्यकता नहीं है, आप सिंपली विभवांतर का जो सूत्र है वो क्या बता सकते हैं कि V is equals to W upon में क्या होता है Q। एक इतना बेसिक सा क्वेश्चन अभी आपको मिलेगा ना, आगे चल के इतना बेसिक सा क्वेश्चन इसी से रिलेटेड मिलेगा, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी, ठीक है। तो दो बिंदुओं के बीच विभवांतर हमने देख लिया, किया गया कार्य को आवेश यानी ऑब्वियसली कुछ ना कुछ चार्ज तो उत्पन्न होगा, उससे क्या करना होता है, डिवाइड। विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है, एसआई यूनिट क्या होता है भैया, वो वोल्ट होता है। क्या होता है? सो इसका एसआई मात्रक क्या होता है भैया? सो इसका एसआई मात्रक जो है वो होता है वोल्ट, जिसे इटली के भौतिक विज्ञानी अलेसांद्रो अलेसांद्रो वोल्टा के नाम पर क्या गया था, रखा गया था, ठीक है। तो इसका एसआई मात्रक क्या होता है, विद्युत विभवांतर का वोल्ट होता है। सबके एसआई मात्रक पूछे जाते हैं, जैसे न्यूटन का एसआई मात्रक क्या होता है, है ना, न्यूटन का कह रहे हैं, फोर्स का एसआई मात्रक क्या होता है, तो वो न्यूटन होता है। ओके नाउ नेक्स्ट, और यदि किसी विद्युत धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच एक कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में एक जूल ऊर्जा जो है, एक जूल जो है कार्य किया जाता है, ऊर्जा नहीं कार्य किया जाता है, क्योंकि वर्क की एसआई यूनिट क्या होती है, तो भैया कार्य की एसआई यूनिट जूल होती है, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि जब भी क्या होता है, किसी विद्युत धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच जिनमें क्या उत्पन्न हो रहा था, विभवांतर, तो दो बिंदुओं के बीच जो एक कूलाम आवेश, ये रहा एक कूलाम आवेश, आवेश बोले तो भैया चार्ज, तो एक कूलाम आवेश जो है इसको एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो एक जूल ऊर्जा कार्य किया जाता है, वही दो बिंदुओं के बीच जो है एक वोल्ट, वो दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट वहां पर होता है। ये भी पूछा जा सकता है, है ना, ये भी पूछा जा सकता है। यदि किसी विद्युत धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच, तो दो बिंदुओं के बीच एक कूलाम आवेश को, आवेश कहाँ होता है, यहाँ पर होता है, इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, कूलाम होती है। तो इसको एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में एक जूल अगर कार्य किया जाता है तो फिर उन दो बिंदुओं के बीच जो विभवांतर है ना वो एक वोल्ट तक होता है। इसे हम कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे कि आपने यहाँ पर देखा है, ऐसे ना हम एक वोल्ट जो है वो बराबर होगा वन जूल, और ये जो कूलाम है ये ऊपर माइनस वन में आ गया। हम देखो ऐसे तो हम लिख ही रहे थे, ऐसे तो हम लिख ही रहे थे, लेकिन ये ऊपर भी जाएगा ना तो ये माइनस में चला जाएगा। ये तो हमने पढ़ा है कि डिवाइड हटके ये ऊपर मल्टीप्लाई में जाता है तो माइनस साइन लगता है, ठीक है। तो विभवांतर की एक माप एक यंत्र द्वारा की जाती है जिसे हम वोल्ट मीटर कहते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। विभवांतर का मापन कैसे करोगे भाई, किस चीज से विभवांतर को मापा जाता है, तो बेटा वोल्ट मीटर से मापा जाता है। किससे मापा जाता है, वोल्ट मीटर से इसे मापा जाता है। और वोल्ट मीटर को हमेशा उन बिंदुओं से पार्श्व क्रम संयोजित करते हैं जिनके बीच क्या होता है, विभवांतर मापना होता है, ठीक है। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लिया। नाउ अब आते हैं एक बहुत ही बच्चों वाले क्वेश्चन की तरफ, बट ठीक है करना पड़ेगा, है ना। ये है हमारा एग्जाम्पल सेकंड, ठीक है। ये है, है हमारा एग्जाम्पल सेकंड। बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है कि भाई अगर हम बात करते हैं ट्वेल्व, हम वॉट की बात करते हैं, है ना, अगर हम बात करते हैं वोल्ट की, वॉट नहीं वोल्ट की, अगर हम बात करते हैं ट्वेल्व वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को ले जाने में कितना काम किया जाएगा। पहली बात तो तुम्हें यहाँ पर क्या दिया है, तुम्हें यहाँ पर दिया है भैया विभवांतर, कितना दिया है तो वो इतना दिया है, ठीक है। और तुम्हें क्या दिया है, इसके बीच जो आवेश यानी कि चार्ज है वो कितना दिया है, दो कूलाम दिया है। तुमसे बोल रहे हैं कि उसने कार्य कितना किया है। अभी मैंने तुम्हें एक फॉर्मूला बताया था और वो फॉर्मूला क्या था, तो वो कुछ ये था, था कि नहीं था? सबको अपनी जगह पर रख दो, ये हो जाएगा बारह, ये हमें वैसे भी नहीं पता, ये कितना है भैया दो। तो तुमको नहीं लगता कि यहाँ पर जो कार्य है वो चौबीस जूल किया जाएगा? हम्म, अरे बेटा कार्य कितना किया जाएगा, तो तुमको नहीं लगता कि यहाँ पर जो कार्य किया जाएगा भाई वो चौबीस जूल किया जाएगा। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा, सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई चौबीस जूल, ठीक है। चलिए नाउ आगे की तरफ बढ़ते हैं अब हम, है ना। ये हमारा हो गया प्यारा सा छोटा सा एग्जाम्पल। अब हम आते हैं विद्युत परिपथ, विद्युत आरेख की तरफ, विद्युत परिपथ आरेख की तरफ, जिसे हम सर्किट डायग्राम भी बोलते हैं, है ना, जिसे हम सर्किट डायग्राम के नाम से भी जानते हैं। तो हम जानते हैं कि कोई विद्युत परिपथ, जैसा कि चित्र 11.1 में दिखाया गया, एक सेल अथवा एक बैटरी, है ना, और एक प्लग कुंजी विद्युत अवयव अथवा अवयवों तथा संयोजी तारों से मिलकर बना होता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि ये जो electric circuit होता है वो किन किन चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, हम कैसे मानेंगे कि एक electric circuit जो है वो कंप्लीट है या वो किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है। तो वर्ड्स को ध्यान से सुनना, उसमें क्या होना चाहिए, ऑब्वियसली एक सेल अथवा बैटरी तो होनी चाहिए जो उसको एनर्जी प्रोवाइड कराएगी। जैसे हमें शरीर में हमें एनर्जी चाहिए होती है, है ना, तो हम क्या करते हैं भाई, हमें खाना चाहिए होता है, हम खाना खाते हैं। जैसे अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मेरे पास जो मेरा माइक है तो उसमें भी क्या लगती है, सेल लगती है। हमारे घर में जो रिमोट लगता, रिमोट है टीवी देखने के लिए जिसे हम यूज़ करते हैं, हम एसी के लिए, एसी चालू बंद करने के लिए जो रिमोट यूज़ करते हैं, तो उस सब में क्या लगती है, सेल लगती है। घरों में हम गाड़ियाँ लेकर आते हैं, छोटा बच्चा है तो हम वहाँ पर देखते हैं कुछ में जो है वो वहाँ पर भी सेल लगती है, किसी में बैटरीज यूज़ होती हैं, तो अलग अलग चीज़ें होती हैं, होती है कि नहीं। लेकिन विदाउट सेल क्या हम अपने घर के टीवी को चला सकते हैं? विदाउट सेल क्या हम अपने घरों के ऐसी एसी को चला सकते हैं? विदाउट सेल क्या मेरा माइक चल सकता है, मेरी साउंड तुम तक पहुंच सकता है? नहीं पहुंच सकता। तो जैसे हमें जिंदा रहने के लिए एनर्जी चाहिए, वैसे ही इसको भी क्या चाहिए भाई, सेल चाहिए। दूसरी चीज़ें तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन सेल कितना इंपॉर्टेंट है इसके लिए आप ये सोच लो।
जैसे ही हम रिमोट में सेल को फंसाते हैं तो हमारा रिमोट ऑटोमेटिकली चलना स्टार्ट कर जाता है। मतलब मेन काम किसने किया? इसने किया। सो एक सेल या बैटरी इंपॉर्टेंट है। एक प्लग कुंजी, भाई प्लग ही नहीं होगा, है ना, प्लग ही नहीं होगा तो फिर तो इसका भी कोई मतलब नहीं है, ये रहकर भी क्या करेगा। हम्म तो अगर हमें पूरे विद्युत परिपथ की बात कर रहे हैं उसमें हम जाने तो एक प्लग का होना भी इंपॉर्टेंट होता है। विद्युत अवयव का भी, विद्युत अवयव का भी होना इंपॉर्टेंट होता है। और भाई उसमें तार ही नहीं कनेक्ट होंगे तो फिर ये सर्किट कैसे कंप्लीट होगा। तो सारी चीजों से ही मिलकर ये बना होता है। एक सेल, एक विद्युत बल्ब, एक एमीटर, एक प्लग कुंजी से मिलकर बने विद्युत परिपथ का व्यवस्था आरेख यहाँ पर बताया गया है। सो विद्युत परिपथों का जो प्राय विद्युत परिपथों का प्रायः ऐसे व्यवस्था आरेख खींचना सुविधाजनक होता है जिनमें परिपथ के विभिन्न अवयवों को सुविधाजनक प्रतीकों द्वारा निरूपित किया जाता है। सारणी 11.1 की अगर मैं बात करती हूँ जो अभी यहाँ पर आएगी आपके सामने, है ना, इसमें सामान्य उपयोग में आने वाले कुछ वैद्युत अवयवों को निरूपित करने के लिए कुछ रूढ़ प्रतीक दिए गए हैं। कई बार हमारे एग्जाम में इनके प्रतीक बनाने को आ जाते हैं या फिर कई बार बने हुए प्रतीक के नाम पूछ लिए जाते हैं और जनरल नॉलेज के लिए भी बेटा हमें इन सभी के बारे में पता होना चाहिए। तो शुरुआत कर दें फिर इसकी, है ना, एंड की कहानी की तरफ चल रहे हैं। एंड की कहानी मतलब कि इस टॉपिक में हमें दो चीजें पढ़नी थी, एक तो विद्युत विभव और दूसरा पढ़ना था विभवांतर। हमने इसी के साथ यहाँ पर एक और चीज पढ़नी थी और वो क्या था, तो वो चीज थी क्या भाई, हमारी विद्युत परिपथ आरेख। तो हमने वो तो पढ़ लिया, अब हम ये भी जल्दी से पढ़ लेते हैं। सारणी 11.1 हमें क्या बोलता है, सो विद्युत परिपथों में सामान्यतः उपयोग होने वाले कुछ अवयवों को क्या है, प्रतीक है। जैसे ध्यान से सुनो, हमने क्या देखा कि ये रहे वो सारे के सारे अवयव, ठीक है ना, ये सभी के सभी अवयव जो हैं वो यहाँ पर है। हमने क्या देखा कि जो विद्युत सेल है इसका प्रतीक क्या होता है, बैटरी और सेलों का संयोजन इसका प्रतीक क्या होता है, खुली प्लग कुंजी अथवा जो स्विच है उसका क्या होता है सिंबल, बंद प्लग कुंजी अथवा जो स्विच है उसका क्या सिंबल होता है, तार संधि का क्या सिंबल होता है। तो ध्यान से सुनो, सबसे पहली चीज की जो विद्युत सेल होती है, विद्युत सेल जो होती है उसका सिंबल ये होता है। आपको एक ऐसी लाइन ऊपर देखो, ध्यान से सुनना, एक लाइन थोड़ी सी बड़ी खींचना और एक छोटी, उसका पॉजिटिव टर्मिनल, ये उसका नेगेटिव टर्मिनल। ये मैंने क्या बनाया है, विद्युत सेल, ठीक है, ये है मैंने क्या बनाया है, विद्युत सेल बनाया। नेक्स्ट आ जाओ दूसरा, बैटरी अथवा सेलों का संयोजन कैसे होता है, भाई ऐसे होता है। आप ध्यान से देखो ना, यहाँ पर तो ये हमें पता ही था कि ऐसे बनेगा, यहाँ पर हमें पता है ये भी ऐसे बनेगा, पर केवल ये रहेगा तो तो विद्युत सेल का संयोजन प्रतीक हो जाएगा, लेकिन बैटरी और सेलों का संयोजन अगर करेंगे तो ये यहाँ पर ऐसा जाएगा, ये यहाँ पर ऐसा जाएगा और लास्ट वाला जो है यहाँ पर इसका नेगेटिव टर्मिनल।
ठीक है ना। अब नेक्स्ट आते हैं भाई प्लग कुंजी जो अथवा जो स्विच होता है, अगर स्विच कैसा है, ओपन है, तो फिर ये कैसा होगा, ऐसा बनेगा। स्विच अगर ओपन है सो भैया ये कैसा बनेगा, ऐसा। और वहीं अगर स्विच कैसा है, ऑफ है, है ना, अगर स्विच कैसा है, ऑफ, तो हम क्या करेंगे, उसमें बीच में ये ऐसा बना देंगे। अब इससे क्या पता चल रहा है कि जो स्विच है यानी कि जो प्लग कुंजी है वो कैसी है, बंद है। कितनी छोटी छोटी सी चीजें हैं ये, है कि नहीं है। हमने क्या जाना कि इसमें जो अब स्विच है यानी कि जो प्लग कुंजी है वो कैसी है, बंद है। तार संधि क्या होती है, देखो ये होती है भैया तार संधि, है ना, ये होती है क्या, तार संधि। इसी को ही हम क्या बोलते हैं, तार संधि बोलते हैं। तो सारे बच्चे बताओ, तुम्हें विद्युत सेल का संयोजन, विद्युत सेल समझ में आ गया, तुम्हें ये समझ में आ गया बैटरी अथवा सेलों का संयोजन कैसे होता है, तुम्हें खुली प्लग कुंजी अथवा स्विच समझ में आ गया कि अगर स्विच जो है वो खुला है तो कैसा दिखाई देगा और जो स्विच है वो बंद है वो कैसा दिखाई देगा। इसी के साथ तुम्हें तार संधि भी समझ में आ गई। चलो नेक्स्ट आ जाए फिर आगे, है ना, नेक्स्ट आ जाओ लास्ट कहानी की तरफ, है ना, जहां पर मैं तुम्हें बिना संधि के तार क्रॉसिंग जो है उसका सिंबल बताती हूँ, जो कि कुछ इस तरह से, कुछ इस प्रकार से होता है। नेक्स्ट आ जाओ विद्युत बल्ब। भैया अब ये तो तुम बना नहीं सकते हो, संभव ही नहीं है, तो ये पता है कुछ ऐसे बनाया जाता है, ठीक है, ये कुछ ऐसे, और थोड़ा सा अच्छे से बनाना है ना, वैसा ना लगे कि हमने जो है दिल बना दिया है, तो कुछ इस तरीके से क्या बनाया जाता है भैया, विद्युत बल्ब बनाया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं प्रतिरोधक, रेसिस्टेंस जिसे हम बोलते हैं। जो प्रतिरोधक होता है वो बेसिकली रुकावट है, इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगी हमको, ये ये ऐसा होता है, ठीक है, ये कुछ ऐसा होता है। और नेक्स्ट आते हैं परिवर्ती प्रतिरोधक अथवा धारा नियंत्रक के बारे में जानने के लिए। तो ये कैसा होता है, दो तरीके से मैं आपको इसे बताती हूँ, है ना। एक तो हम प्रतिरोधक का सिंबल बना देंगे पहली बात तो, और फिर हम उसमें यहाँ से एक रेखा ती, तीर जैसा लेके चले जाएंगे। और या फिर हम इसे कैसे बना सकते हैं, ये जो हमारा रेसिस्टेंस प्रतिरोधक था, है ना, ऊपर से यहाँ से एक एरो इस पे, ये किसका सिंबल होता है, किसका प्रतीक होता है, तो ये परिवर्ती प्रतिरोधक अथवा धारा नियंत्रक का प्रतीक होता है। नेक्स्ट आओ तो भाई ए मीटर का भी पूछा जाता है और वोल्ट मीटर का भी पूछा जाता है। सो ए मीटर का क्या होता है, सो भैया ए मीटर का जो प्रतीक है वो कुछ ये होता है, जिसका ये क्या है भैया पॉजिटिव भाग और ये क्या है नेगेटिव। और वहीं अगर मैं वोल्ट मीटर की बात करती हूँ, सो जो ये वोल्ट मीटर होता है, है ना, सुनना, और एक चीज और, बीच में ए ए मेट, ए मीटर के लिए है और बीच में ये जो वी है, कैपिटल वी है, वोल्ट मीटर के लिए है, है ना। और हमने इसमें दोनों में अंतर जब किया तो हमें एक ही अंतर समझ में आया, ए और वी का। बाकी तो ये दिखने में पूरी तरह से कैसे हैं भैया, सेम है, बाकी ये पूरे दिखने में कैसे हैं, समान है। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? ऑब्वियसली यहीं तक चीज़ें थी, बट ध्यान से सुनो, अभी कुछ चीज़ें मैं आपको और बताती हूँ।
ये चीज़ें समझ में आ गई। अब इसकी प्रैक्टिस कैसे करोगे? जैसे जनरली क्या होता है कि हम इसे पढ़ तो लेते हैं लेकिन इनके सिंबल्स हम याद कैसे रखें? तो बेटा है ही टोटल कितने, ग्यारह हैं, है ना, है ही टोटल कितने, ग्यारह है। कुछ तो इतने आसान हैं कि एक बार में ही आपको बनाना आ जाएंगे, लेकिन मैं मान सकती हूँ कि सब नहीं आएंगे। एक तो इसके वर्ड्स भी इतने खतरनाक है, तो आप कुछ जो है वो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बार बार लिख लिख के प्रैक्टिस करोगे तब जाके वो क्या हो पाएंगे, आपको याद हो पाएंगे। तो जितने भी है ना, कम से कम आप उसकी बार बार क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, लिख लिख कर, है ना। क्योंकि जब मैं स्कूल में थी कोई ऐसी चीज़ जो मुझसे नहीं बनती थी, लेकिन अब कोई ऑप्शन तो है नहीं उसे मना करने का, तो मैं क्या करती थी, उसको लिख लिख कर याद करती थी, लिख लिख के प्रैक्टिस करती थी, बार बार उस डायग्राम को बनाती थी, उस चित्र को बनाती थी। तो मैं आपसे भी कहूँगी कि इसके बार बार आप लोग क्या करेंगे बेटा, प्रैक्टिस करेंगे। क्यों? क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब क्या होता है ना, जैसे आपने ये पूरा नोट डाउन कर लिया है ना, सारी चीज़ें तो हमने जान ली है और हमें पता भी चल गया है कि विद्युत विभव और विभवांतर में क्या है, अंतर पाया जाता है। क्योंकि जो विद्युत विभव होता है वो एक इकाई आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी एक बिंदु तक लाने, मतलब बिंदु तक लाने में किया गया कार्य होता है। और वहीं अगर हम बात करते हैं कि विद्युत विभवांतर क्या होता है, सो एक इकाई आवेश को एक बिंदु से किसी विद्युत क्षेत्र के एक बिंदु तक लाने में किया गया कार्य होता है। दोनों में डिफरेंस है, दोनों में अंतर होता है, लेकिन दोनों का सिंबल कैसा होता है, कैपिटल वी ही होता है। सो दैट्स इट भाई, आज के लिए इतना ही है ना। उम्मीद करती हूँ कि आज का जो सेशन है वो आपको पसंद आया होगा, आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, है ना। और मैंने लास्ट में आपको एक और अच्छी सी जानकारी दे दी ताकि आप बहुत कंफ्यूज ना होकर सिंपल सरल साधारण भाषा में चीज़ों को अच्छे से समझ सको। तो ये छोटा सा ही पॉइंट था, बहुत बड़ा नहीं था, क्योंकि हमें इसमें विद्युत विभव और विभवांतर के बारे में ही जानना था। लेकिन कुछ फॉर्मूलेज मैंने आपको बताए हैं, वो ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा। बाकी मिलेंगे अब हम हमारे नेक्स्ट सेशन में और न्यू टॉपिक के साथ, जहां हम ओम का नियम जो है वो उसे डिस्कस करेंगे। बाकी आप मेरी क्लासेस कहाँ कहाँ देख सकते हैं बेटा, यूट्यूब पर देख सकते हैं, यहाँ मेरी लाइव क्लासेस भी होती हैं, रिकॉर्डेड भी होती हैं। लाइव क्लासेस आपको मेरी कहाँ पर मिलने वाली हैं, हमारे कम्युनिटी पोस्ट पर जाकर आप वहाँ टाइम ज़रूर देख लीजिएगा, आपको मेरी लाइव क्लासेस का टाइम पता चल जाएगा। इसी के साथ साथ जो मेरी रिकॉर्डेड क्लासेस होती हैं वो रेगुलर आप सभी को मिलती हैं, अगर आप class 10th में हैं, अगर आप क्लास 9th में, सभी को मिलती है। इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एप्लीकेशन के थ्रू जुड़कर भी आप मेरे जो सेशंस हैं वो अटेंड कर सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू जुड़कर भी आप मेरे सेशंस अटेंड कर सकते हैं, है ना। और बाकी फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप, ये क्या है भाई? सो ये है Magnet Brains के कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स। और ये है हमारे क्या, तो ये है हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, जहां हम CBSE board, delhi board, bihar board, UP board, mp board, rajasthan board, Vedic maths crash course, spoken English, ये सारी ही चीज़ें करते हैं कवर। बाकी ई नोट्स और ई बुक की लिंक मिल जाएगी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
तो मिलेंगे अब हम हमारे नेक्स्ट सेशन में। प्यारे प्यारे से कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी क्लासेस की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.